दोस्तों मैं आपको दोस्त एक पर फिर से आपका स्वागत करता हूँ आपके अपने ही चैनल क्या बात है यार में दोस्तों अगर हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज प्लीज सब्सक्राइब कर ले और बगल वाले घंटे को भी दबा दे क्योंकि हम लाते रहते हैं नेने बिजनेस आइडियाज और नेनी जनकारी केवल आपके लिए। दोस्तो अपने बहुत बार जैम और जैली को जुरूर खाया होगा। जबकि इने बनाने की लागत इनके प्राइस के आधी से भी कम है। आज ऐसे ही कितनी सारी चोटी और बड़ी कमपनी जैम और जैली का बिजनेस कर लाखों में कमा रही है। और एक प्रोड़क्स से सुरुवात कर काफी सारे प्रोड़क्स बना मार्केट में सेल कर अच्छा मुनाफ़ा भी कमा रही है। दोस्तों हम भी जैम और जैली का बिजनेस घर से शुरू कर अच्छी कमाई कर सकते हैं। हम भी घर से jam और jelly बना पैक कर अपना brand बना के market में sale कर सकते हैं वैसे दोस्तों मैं आपको बता दू कि इस business में 30-40% की बचत होती है वहीं आप इसे अगर retail में बेजते हैं तो 50-60% का profit मिल सकता है इससे आप खुदी अंदाजा लगा सकते हैं कि jam jelly मैकिंग में कितनी ज़्यादा कमाई होती है और साथी साथ jam और jelly को बनाना काफी असान होता है और इनको बनाने के कितनी सारी recipe की वीडियो आपको YouTube पे भी देखने को मिल जाएं दोस्तो इस वीडियो के जड़ी हम जाने में कैसे हम घर से jam और jelly का business शुरू कर सकते हैं उसके लिए कौन-कौन से raw materials और machine की जुरूत होगी कैसे अपना माल त्यार कर सकते हैं कैसे त्यार माल को बेज सकते हैं कौन-कौन से registration की जुरूत होगी यहां आपके jam और jelly की सबसे ज़्यादा डिमांड हो वहाँ ज्यादा से ज्यादा सप्लाई करें और इसके साथ ही साथ पहले से market में jam और jelly बेच रही कंपनियों के vendor बनके भी आप अपने माल की सप्लाई कर सकते हैं दोस्तो माल लेजिए कि कोई company का office दिल्ली में है और वो बिहार या उत्तरप्रदेश में अपने द्वारत त्यार jam और jelly को बेचना चाती है तो वो बिहार में ही अपने किसी vendor के पास अपने jam और jelly त्यार करवाती है और ऐसी company का माल बेचने से आपकी market में पकड़ भी काफी जल्दी अच्छी हो जाती है दोस्तो jam और jelly को बनाना मुश्किल नहीं है जनरली हमारी घर पे घर की ladies इस्तियार करती ही है लेकिन business के लिए अगर आप इसे बनाना चाहते हैं तो बहतर अगो कि आप इसकी कहीं से training लेने फिर उसके बाद perfect jam और jelly त्यार कर पाएंगे आप किसी भी private या सरकारी institute से इसकी training ले सकते है उनके द्वारा हर वो details बताई जाएगी जो इस business के लिए जोर रही है आप चाहें तो national small industries corporation से भी इसकी training ले सकते हैं और इसके center पूरे देश भर में है जहाँ पर jam और jelly बिजनेस के लिए तीन महीने की training ली जाती है या इसके अलावा खादी ग्राम उद्योग द्वारा भी इसकी training ली जाती है training के बाद business को सुरू करने में काफी असानी हो जाती है और साथी साथ खादी कमिशन से जुड़ा होने के चलते खादी विबाग jam और jelly को बनाने और बेचने में आपकी मदद भी करता है खादी विबाग के देश भर में कितने सारे store है जिनके जरी वो आपके द्वारत त्यार jam और jelly को बेचने में आपकी मदद करता है दोस्तो अगर आप इसे घर से सुरू करना चाते हैं तो केवल एक से डिल लाक रुपे में इसकी सुरुवात कर सकते हैं वहीं छोटे अस्तर पर सुरू करने के लिए दो से तीन लाक रुपे की और केवल सौग जगा की जरूरत होती है इसे आप अपने घर के किसी कमरे में सुरू कर सकते हैं और इसके लिए आपको केवल दो-तीन छोटी-छोटी मसीन और कुछ पैकेजिंग मेटरियल्स की जरूरत होगी दोस्तो जैम और जेली बनाने के लिए मेन रॉव मेटरियल्स फल और चीनी ही है इसके अलावा सोडियम, बेंजोई, पेक्टिन पाउडर और सिट्रिक एसिड की भी जरूरत होती है ये एक तरह से फलेवर होते हैं जो जैम और जेली को बनाने में यूज किये जाते हैं और ये सारा मेटरियल्स आपको अपने आसपास के बजार में ही मिल जाएगा जहां से आप ये मटरियल्स खरीद कर अपने बिजनेस के लिए जैम और जैली को तियार कर सकते हैं और वहीं जैम और जैली को तियार करने के लिए कुछ चोटी चोटी मसीन की भी जरूत होती है जैसे की पीलर मसीन, फ्रूट क्रसर मसीन और बॉयलर इसके अलावा एक दो चोटी मोटी मसीन की जरुत और पढ़ेगी जैसे की वेंग मसीन इत्यादी दोस्तों पीलर मसीन के जरीए हम फ़लो से उसके चिलके उतारते हैं हमें क्यवल इस मसीन में फ़लो के साथ पानी को डालना होता है और यह मसीन फलो से उसका चिलका हटा बिलकुर साफ कर देती है वहीं Fruit Crusher Machine की जरी हम चिले हुए फलो का पेस्ट बना लेते हैं हमें बस फलो को मसीन के खाची में डालना होता है और यह मसीन फलो का पेस्ट बना बाहर निकाल देती है और fruit crusher machine के द्वारा बनाएगा ये paste को हम boiler machine के द्वारा पका कर उसमें चीनी और बाकी materials डालके jam और jelly को त्यार कर लेते हैं और फिर अपने brand के bottle में pack कर market में बेशने के लिए बेश देते हैं दोस्तो आपको ये सारी machine एक लाख रुपे के अंदर आ जाएंगी और आपकी इसके बहुत से supplier भी indiamart.com की site पे मिल जाएंगी जिनके जरी आप अपने business के लिए machine और raw materials खरीद सकते हैं दोस्तो jam और jelly को बनाने के लिए raw materials और machine तो एक ही होती है जबकि इनको बनाने की प्रक्रिया में थोड़ा अंतर होता है क्योंकि jam को जहाँ फल के छिलके उतारे हुए टुकडों से तियार किया जाता है वहीं jelly को फल के रस से और आप इसे थोड़ी training के बाद बड़ी असानी से तियार कर सकते हैं दोस्तो इस business को आप छोटे level पर सुरू कर एक brand बना सकते हैं और इसके लिए आपको कुछ जोरी registration भी करवाने होंगे जैसे कि पहले company का registration करवाना होगा और उसके बाद company का नाम और logo registration करवाना होगा साथी साथ उद्योग अधार से भी अपने business को registration करवा ले registration के अलावा आपको अपने दर त्यार जैम और जैली की marketing पे भी ध्यान देने की बहुत जोरूत है आपकी marketing और publicity जितनी ज़्यादा होगी आपका माल उतना ज़्यादा बिकेगा यानि अगर एक बार आपके products ने market पकड़ ली तो फिर आप अपने घर बैठे काफी अच्छी कमाई कर सकते हैं दोस्तों आपको इस business से जुड़ी कोई भी information चाहिए तो आप हमसे comment करके बता सकते हैं और हम उसका तुरंत reply करें तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही उमीद करता हैं कि आपको ये वीडियो जुरू पसंद आई होगी तो प्लीज वीडियो को लाइक और सेर करना ना भूले और चैनल को सब्सक्राइब कर ले ताकि नए-नए business ideas पहुँचे सबसे पहले आपके पास